चींटीखोर जिसे anteater भी कहते हैं, इनके दांत नहीं होते, लेकिन उनकी लंबी जीभ पैंतीस हजार चींटियों और दीमकों को निगलने के लिए पर्याप्त होती है, जिन्हें वे हर दिन पूरा निगल जाते हैं। चींटीखोर की चार प्रजातियां होती हैं, जिनमें सबसे बड़े चींटीखोर के रूप में विशाल चींटीखोर, जिसे giant anteater भी कहते हैं, अपने थूथन अर्थात नुकीले मुंह से लेकर अपनी पूंछ के अंत तक आठ फीट लंबा हो सकता है। यह भूरे भूरे रंग के फर से ढका होता है, जिसके आगे के पैर सफेद होते हैं, छाती से पीठ तक काली धारियां होती हैं और इसकी पूंछ घनी होती है। विशाल चींटीखोर पूरे दक्षिण और मध्य अमेरिका में पाए जा सकते हैं। वे अक्सर उष्णकटिबंधीय और शुष्क जंगलों, सवाना और खुले घास के मैदानों में पाए जा सकते हैं, जहां चींटियां प्रचुर मात्रा में होती हैं। विशाल चींटीखोर अपने तीखे पंजों का इस्तेमाल चींटियों के टीले में छेद करने के लिए करता है और अपनी लंबी थूथन, चिपचिपी लार और कुशल जीभ का इस्तेमाल करता है। लेकिन इसे जल्दी-जल्दी खाना पड़ता है, इस वजह से यह अपनी जीभ को एक मिनट में 150 बार हिलाता है। चींटियां दर्दनाक डंक से जवाब देती हैं, इसलिए चींटीखोर प्रत्येक टीले पर केवल एक मिनट ही भोजन कर सकता है। विशाल चींटीखोर कभी भी घोंसले को नष्ट नहीं करते हैं, बल्कि भविष्य में फिर से वापस आकर भोजन करना पसंद करते हैं। ये जानवर अपने शिकार को अपनी दृष्टि से नहीं ढूंढते, उनकी दृष्टि बहुत कमजोर है, बल्कि अपनी सूंघने की शक्ति से ढूंढते हैं, जो मनुष्य की तुलना में 40 गुना अधिक शक्तिशाली होती है। विशाल चींटीखोर आमतौर पर अकेले रहने वाले जानवर होते हैं। मादाएं साल में एक बार एक ही बच्चा पैदा करती हैं, जिसे कभी-कभी अपनी मां की पीठ पर सवार देखा जा सकता है। बच्चे दो साल बाद अपनी मां को छोड़ देते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट के अनुसार विशाल चींटीखोर मध्य अमेरिका में सबसे अधिक संकटग्रस्त स्तनधारी हैं। विशाल चींटीखोरों के सामने आने वाले प्रमुख खतरों में से एक है उनके घास के मैदानों के आवासों का नुकसान।